दो मिंट के अंदर बिना मिक्सी के आप कैसे निकाल सकते हूँ बेल का सरबत वो भी बहुत ही इजी तरीके से जो की पीने में बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा बेल का सरबत पीने से काफी सारे फैदे होते हैं जैसे की पीट में खास करके ये ठंडाय रखता है गर्मियों में पीने से गर्मियों से बचा जा सकता है सिर्दार की प्रोब्लम होती है उनको भी जिनके पीट में गैस रहती है उसको भी ठीक करता है गर्मियों में खास कर इसको पिया जाता है जिसे की गर्मी से बचा जा सकता है लू से बचा जा सकता है बेल के साथ साथ हमने पन्ने की भी रेसिपी डाल रखी है तो वो वीडियो नहीं देख रखी है तो आप नीचे डिस्क्रेप्शन में जाकर जरूर देखी है हलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे स्वस्त होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं बेल का सरबत वो भी 2 मिंट में एक मीडियम साथ ले लिए और यह पकावा बेल है बिछुल तयार है और इसको हमने पहले एक सैट से तोड़ लेना है इसके दो हिस्से भी आप कर सकते है और इसको चमच की सहयता से आप इस तरीके से इसका गुद्धा को आसानी से इजली ये निकल जाता है उसके बाद हमने सारे गुद्धे को निकाल लिया है और आप ढूंगा लिया है उसमें हमने थोड़ा सा पानी डाला है पहले मैंने इसमें सिर्फ दो गिलास पानी एड़ किया है अब जो हमने बेल का गुद्धा को निकाल के रखा हुआ था उसको हमने इसके अंदर डाल देना है और इसको हातों से अच्छे से मसल देना है इसको तब तक मसल देना है जब तक कि यह बरीक ना हो जाए आप चाहे तो आलो जिससे मैश होते हैं उसका भी यूज कर सकते है अब हमने इसको अच्छे से मसल दिया है और अब हम इसको चावल बोईल करके चानते हैं या आप सबजी दोते होंगे वो वाले हमने स्टील की चानी ले ली है और इसके छेद पी जादे मोटे हैं लेकिन बीज इसमें से नहीं निकल पाएगा तो इसके अंदर हमने इसको चान देना है और इसको अच्छी तरीके से उसमें हिलाते रहना है जिससे की बीज हमारे उपर ही रह जाएंगे जो भी गुद्दा है और निकल जाएगा इसको हमने निकाल दिया बीज हमारा उपर रह गया अब हमने जो इसका गुद्दा फिर से बचा हुआ है जिसमें बीज भी है उसको हम थोड़ा सा पानी डाल के उसको और मिक्स करेंगे और फिर से इस छनी में चान देंगे चनी के नीचे हमने जितना बड़ा चनी है उतना ही बड़ा हमने थाली लिया है तो अभी हमने इसमें कम पानी यूज किया है तो आप इसमें बाद में पानी और एड़ कर सकते हैं इसमें बरप एड़ होगा अभी चीनी एड़ होगी और रेसा इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से अलाव हो चुका है तो बेल का गुद्दा है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से हमारा निकल चुका है इसको इसी तरीके से भी पी सकते हैं बिल्कुल भी आपको कड़वा नहीं लगा इसी खान का यूज किया आप चाहे तो चीनी का यूज भी कर सकते हैं और चीनी ना हो तो आप गुड का भी यूज कर सकते हैं इसमें बरब आट किया है और इसको हमने mixi में घुमा लिया है बहुती perfect तरीके से 2 mint में हमारे बेल का सरवत बनकर तैयार हो चुका है इसको आप सर्फ करजिए अगर आप इसको गाड़ा पसंद करते हैं तो आप पानी कम रखें अगर आप पतला खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें और पानी आड़ कर सकते हैं या बरब भी आड़ कर सकते हैं तो यह हमारा perfect तरीके से बेल का सरवत बनकर तैयार हो चुका है यह बेल का सरवत आपको कैसा लगा कमेंट करके बताए वीडियो को लाइक किजिएगा शेयर किजिएगा चैनल पर अगर आप पहली बार रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा अन्याबाद